Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं about Nifty bank Nifty analysis for 28 August 2023। क्या क्या एनालाइज करना है हमें, big player data, then chart, then option chain, ठीक है, और तीनों का कॉम्बिनेशन क्या बोल रहा है उसको डिस्कस करेंगे। So first of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन करना है। स्टार्ट करते हैं with big player data. Big player data की बात करूँ तो FII ने कैश मार्केट में अगर हम बात करें तो 4600 करोड़ की सेलिंग की है। अच्छा खासा अमाउंट इन्होंने सेल किया है। कल इन्होंने अच्छा खासा अमाउंट बाय भी किया था एंड सेलिंग कंटिन्यूस चल रही है। कल थोड़ा सा बाइंग हुई थी, बाकी इनकी सेलिंग कंटिन्यूस है। DIS की बात करें तो 1400 करोड़ की इन्होंने बाइंग की है आज। एंड अगर इंडेक्स फ्यूचर की बात करें तो 1260 करोड़ की फ्यूचर इंडेक्स में इन्होंने सेलिंग की है। मतलब कि कल हो सकता है कि मार्केट थोड़ा गैप डाउन ओपन हो और थोड़ा नीचे जाए, है ना। बड़ा, बड़ी गिरावट क्या दिख रही है यहाँ तो नहीं दिख रही, हो सकता है जाए या नहीं जाए, वो चार्ट और Option Chain से फाइनलाइज करेंगे। क्योंकि अगर FII को बड़ी गिरावट करनी होगी तो यहाँ जो ये क्वांटिटी है, ठीक है, 1621 करोड़ इंडेक्स ऑप्शन, ये इन्होंने सेल कर रखा है, है ना। और अगर इनको ज़्यादा बड़ी गिरावट करनी होती है तो फिर ये क्या करते हैं, यहाँ ऑप्शन काफ़ी बड़ी क्वांटिटी बाय करते हैं। वैसे कल 17,000 करोड़ की इन्होंने बाइंग थी, बट हाँ अभी इन्होंने आज अगर हम देखें तो 1600 करोड़ की सेलिंग कर रखी। तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये साइडवे मार्केट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये बियरिश मार्केट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। एंड स्टॉक फ्यूचर में इनकी बाइंग है तो इन्होंने किसी को हेज भी कर रखा है या किसी पर्टिकुलर स्टॉक, कौन से स्टॉक, जो इंडेक्स के स्टॉक होते हैं उन्हीं में ये ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो इंडेक्स फ्यूचर में इनकी बाइंग है तो थोड़ा सा ये है कि हाँ गैप डाउन हो, मार्केट थोड़ा बेस बनाए और उसके बाद एक रिवर्सल आप देख को देखने को मिल सकता है ना। आगे बाकी Option Chain और उनसे जस्टिफाई करेंगे चीज़ों को। FII स्टॉक ऑप्शन की बात करें, FII स्टॉक ऑप्शन में four thou-, four hundred twenty eight crore की इन्होंने यहाँ बाइंग कर रखी है, यानी स्टॉक में, पर्टिकुलर स्टॉक में इन्होंने बाय कर रखा है, यानी वहाँ पर वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिल सकती है। तो मंडे मार्केट डेटा के हिसाब से क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, डेटा के हिसाब से ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि मार्केट नो डाउट, थोड़ा गैप डाउन हो या नीचे जाए और एक बेस बनाए, तो जब तक ये बेस बनाए तब तक ट्रेड को अवॉइड करना है ना। मार्केट सुबह ओपन हुआ, कहीं गया और फिर उसने एक बेस बनाया, बनाना है तो बेस 12-1 बजे तक बेस बना लेगा एंड उसके बाद उसका ब्रेकआउट करे, ठीक है। मानो यहाँ पर इसने बेस बनाया और बेस बनाने के बाद उसका एक ब्रेकआउट करे, ब्रेकआउट करता है तो फिर हम उसको बाय करेंगे या सेल करेंगे अगर ब्रेकडाउन करता है तो। एंड यहाँ जब बाय करोगे और अगर वापस मार्केट इसी डायरेक्शन में आ जाए तो यहाँ पर आपको एसएल भी लेना है और साथ में रिवर्सल ट्रेड में भी एंटर करना है। या तो आपने जो ट्रेड इनिशिएट करी है ब्रेकआउट पे, हो सकता है ये ऊपर चला जाए, या फिर ये हो सकता है कि हाँ ब्रेकआउट फेक ब्रेकआउट दिखाएँ, आफ्टर कंसोलिडेशन फेक ब्रेकआउट दिखाएँ एंड उसके बाद जस्ट रिवर्सल कर दें, ठीक है। तो इस ट्रैप में मत फंसना, ठीक है। तो कंसोलिडेशन होने देना, कंसोलिडेशन होने के बाद उसका ब्रेकआउट हो तब उस डायरेक्शन में हम ट्रेड करेंगे। और अगर गलती से ब्रेकआउट फेल होता है तो फिर हम क्या करेंगे, हम रिवर्सल ट्रेड में आ जाएँगे, है ना। तो यहाँ तक अभी जो डेटा है उस वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इसका डिस्कशन किया। इंडियन विक्स की बात करें तो 3.3% अप है। एंड अगर जो बात चल रही थी कि यार ग्लोबल मार्केट में एक प्रेशर दिख रहा था, वो अब थोड़ा कम होता हुआ दिखा है ना। फेड चेयरमैन का जो कॉन्फ्रेंस थी, जो उनका बयान था, उसके बाद उतना वो इम्पैक्टफुल नहीं था, क्योंकि उन्होंने यही बोला कि हाँ अगर ज़रूरत हुई तो हम रेट को हाइक करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे ना। तो वही चीज़ें जो उन्होंने पिछली कॉन्फ्रेंस में बोला था ना। बट हाँ उसका हाइक था कि हाँ यार उससे कुछ इम्पैक्ट होना या कुछ ऐसी बातें निकल के आनी, तो ऐसा सच नहीं हुआ है ना। बाकी आगे देखते हैं क्या होता है। अब बात कर लेते हैं चार्ट की। चार्ट में क्या रिप्रेजेंट हो रहा है, तो चार्ट में देखें 19,312 है ना। अब ये 310 के ऊपर अगर एक भी कैंडल वन आवर के कैंडल ने क्लोजिंग दे दी तो आपको एक अच्छा रिवर्सल देखने को मिलेगा उन्नीस चार सौ या तीन सौ नब्बे एंड देन उन्नीस चार सौ साठ के करीब, है ना। तो ये दो ऊपर के टारगेट हैं जो अगर रिवर्सल हुआ तो मिल सकते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि हाँ कोई लेवल ब्रेकआउट होते हैं या ब्रेकडाउन होते हैं और उसके बाद नेक्स्ट डे की कैंडल इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि वो या तो रिवर्सल को रिप्रेजेंट कर देगी, वापस उस कैंडल का जो ब्रेकडाउन हुआ है उसी रेंज में वापस ले आती है मार्केट। तो आज ब्रेकडाउन हुआ है नो डाउट ना। अब ये है कि ब्रेकडाउन के बाद रिटेस्ट होता है या फिर वापस इसी लेवल में आ जाती है, यानी 300 के ऊपर अगर क्लोजिंग मिल जाती है मंडे के मार्केट में, है ना, क्लोजिंग मिल जाती है 300 के ऊपर ट्रेड करने लगता है एक दो घंटे, तो आपको एक अच्छा शार्प अपसाइड भी देखने को मिलेगा, ठीक है। किस रेंज में हमें ट्रेड को अवॉइड करना है, तो अगर मार्केट देखो किस टाइप से ट्रेड मिलेंगे, अगर मार्केट मानो नीचे खुला है ना, या मार्केट यहाँ खुला और नीचे गया, तो फिर कंसोलिडेशन होने देना, और उसके बाद अगर मार्केट वापस इसी रेंज में आता है आपका 250 वाली रेंज में, तो हम बाय कर सकते हैं for the target of 312 and then 380। कब? जब या तो मार्केट नीचे गया या नीचे ओपन हुआ कंसोलिडेशन के बाद आया, तब कर सकते हैं ना। और अगर मार्केट ऊपर खुले और यहाँ कंसोलिडेशन करे और वापस इसी रेंज में आ जाए, 312 के नीचे चला जाए, थोड़ी देर यहाँ सर्वाइव करे, तो फिर आप यहाँ पे सेल भी कर सकते हो for this target. Once again 250 के अराउंड आपको ईजिली मिल जाएगा।
तो आई होप चीज़ें क्लियर होंगी। बट हाँ, यहाँ पर अगर हम जब वापस आता है, इन होता है, हम बाय कर रहे हैं, तो ये हमारा एसएल रहेगा। ये जो ग्रीन कैंडल थी आज का, वो हाई हमारा एसएल रहेगा 350 के अराउंड, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नीचे अगर हम ऊपर आता है और यहाँ सर्वाइव करता है तो हमारा एसएल क्या रहेगा, तो 220 का आपका एसएल रहेगा, यानी 240, 45 या 50 के अराउंड आपको बाय करना है और उन्नीस दो सौ बीस का आपका एसएल रहेगा। नीचे के लेवल कौन कौन से आपको देखने को मिल सकते हैं, तो 19,160 का लेवल है एंड 19,080 का लेवल है। ये दो लेवल हैं जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में मिल सकते हैं। प्रॉपरली अगर हम बात करें तो नीचे अगर बियर्स हावी रहे तो 18,890 के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं अगर ये फॉल कंटिन्यू रहा तो। और अगर ऊपर की बात करें, यहाँ पर एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। और ऊपर की बात करें तो ऊपर उन्नीस छः सौ चालीस के लेवल, ये बुल्स के लिए टारगेट होंगे अभी और ये बियर्स के लिए टारगेट होंगे, ठीक है। तो अगर बियर्स नीचे जाने की आपकी वो है तो ये आपके लास्ट टारगेट होंगे। इसके नीचे बहुत कम चांसेस है कि मार्केट अभी जाए, बाकी अगर कुछ बड़ी चीज़ हुई तो बात अलग है। Banknifty का चार्ट देख लेते हैं। Banknifty के चार्ट को देखें तो देखो कल भी हमारा डिस्कशन हुआ था, यही बात हुई थी कि हाँ मार्केट जहाँ खुलेगा मार्केट वहीं कंसोलिडेशन करेगा, तो ज़्यादा कुछ होगा नहीं उसके बाद। तो मार्केट अगर हम देखें तो यहीं खुला था, 200 के अराउंड खुला था और मार्केट की क्लोजिंग भी अराउंड 200 के अराउंड ही है ना। तो Bank Nifty 44,200 इसी रेंज के अराउंड दिन भर घूमता रहा, तो एक बार ब्रेकडाउन दिया वापस आ गया, फिर दिन भर उसी रेंज में रहा, ठीक है। तो ये लेवल ही ब्रेक करके आपको अगर याद हो 130 यही लेवल था जब जिसे ब्रेक करके ऊपर तक की जर्नी गया था एंड 45,000 ऑलमोस्ट टच करके आया था, ठीक है। तो वहीं पर आके इसने सपोर्ट लिया है, ऐसा नहीं है कि अभी सपोर्ट ब्रेक हो गया है ना। तो यहाँ पर से रिवर्सल के चांसेस भी उतने ही अच्छे हैं जितने, अ, फॉल के हैं। तो फॉल तो किया था बट वापस आ गया। अभी जब तक इस रेंज में कोई दिक्कत नहीं है, आप भी ट्रेड अवॉइड करना। बट अगर 350 के ऊपर सर्वाइव करने लगता है तो 625 तक के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे, और 625 के ऊपर जाता है तो वन सेकेंड 44,925 ये लेवल एंड फिर इसके ऊपर है ना। और नीचे अगर हम बात करें तो जब 44,130 के नीचे जाएगा तो फिर आपको एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी 43,850 तक एंड देन 43,600 तक की, ठीक है। तो ये दो लेवल डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ये दो लेवल अपवर्ड डायरेक्शन में। ट्रेड किस टाइप से इनिशिएट करना है इसमें, अगर आपको मान लो मार्केट यहीं कहीं खुलता हुआ दिखे, यहीं कहीं, तो फिर आप इन दोनों को ही बाय कर सकते हो, बाइंग हेज बना सकते हैं हम, कॉल एंड पुट दोनों, ठीक है। देन अगर मार्केट हमारा क्यों यहाँ पर अगर ओपन होगा और दिन भर यहीं रहा है तो ये काफ़ी अच्छा डीके हो जाएगा, ठीक है, अगर इसी रेंज में रहा तो। सेकंड अगर बात करूँ गैप अप ओपन हो गया तो फिर इनकी वैल्यूज़ बढ़, प्रीमियम की वैल्यूज़ बढ़ जाती है, तो यहाँ पर हेज नहीं बनता। यहाँ पर हमें वेट करना पड़ेगा, या तो इस लेवल पे आए या इस लेवल को ब्रेक करे। तो यहाँ पर अगर बंद आए तो आपको हेज नहीं बनाना, फिर आपको वेट करना है कि या तो इस लेवल पे आए या इस लेवल को ब्रेक करे, या तो 600 के ऊपर जाए या 350 के नीचे आए। सिमिलर वे में अगर नीचे खुलता है चौवालीस हज़ार के राउंड तो भी आपको ट्रेड इनिशिएट नहीं करना, वेट करना है कि यार या तो 130 के ऊपर जाए या फिर 850 के ऊपर जाए। यहाँ पर हम एक चीज़ और कर सकते हैं कि ब्रेकडाउन हो जाए, यहाँ आए रिटेस्ट करे तो फिर आप यहाँ सेल कर सकते हो विद स्मॉल एस एल, यानी 130 पे हम सेल करेंगे विद 200 का, 44,200 का एस एल लेके। सिमिलर वे में 350 के ऊपर खुलता है, नीचे आता है, 350 पे आता है, तो फिर हम 250 का एस एल लेके भी 44,250 का एस एल लेकर यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन का मूवमेंट कैप्चर करने की कोशिश कर सकते हैं, बट विद एस एल है ना, विदाउट एस एल नहीं। ओके, Option Chain की बात कर लेते हैं। Option Chain क्या इंडिकेट कर रहा है, तो मार्केट 19,200 पे बंद हुआ है। 19,200 पर देखें तो अट्ठारह, अच्छा चौबीस करोड़ की इनकी ऑप्शन, चौबीस लाख की इनकी ऑप्शन राइटिंग है, ठीक है। एंड यहाँ पर देखें तो यहाँ पुट का ओ आई भी आपका 24 लेके, यानी 19,200 के अराउंड दोनों की ओ आई ऑलमोस्ट सेम है, है ना। ओ आई नहीं, ओ आई चेंज यहाँ 18 लाख का है, यहाँ 24 लाख टोटल है, यहाँ 66 लाख का, यानी ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 19,200 as compare to resistance. But अब बात कर लेते हैं 19,300 की, तो 300 पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी है, 200 पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और 300 पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अब ये दोनों ही वर्क करेंगे, जब तक इसके बीच में हो ट्रेड या तो उसी वे में कीजिएगा जिसमें बताई गई हैं कि चार्ट में अगर वापस आए तो आपको ट्रेड लेनी है, अदरवाइज़ मत लीजिएगा, है ना। अदरवाइज़ इन लेवल्स को अवॉइड कीजिएगा, यहाँ पर मार्केट केवल फंसाएगा और कुछ नहीं करेगा, ठीक है। और ये नहीं कि 300 के 302 गया मैं ट्रेड में घुस जाऊँ, है ना, नहीं, इसके सर्वाइव करना इंपॉर्टेंट होता है। ये 300 के ऊपर जाना चला गया, बट यहाँ सर्वाइव करा तो फिर उतनी ही अच्छी Rally देगा, बट अगर गया वापस आ गया तो फिर दिक्कत होती है। तो जब भी जाए और आप थोड़ी देर वेट करें कि हाँ यार सर्वाइव कर रहा है, फिर हम इनिशिएट करेंगे। सिमिलर वे में 200 के नीचे एकदम सुबह फर्स्ट कैंडल में गया और वापस आ गया, अब आपने यहाँ ट्रेड इनिशिएट कर ली, वो चीज़ें मत करना, है ना। यानी फर्स्ट टू कैंडल तो हटा ही देना 15 मिनट की, यानी दस पौने दस तक तो अवॉइड करना ट्रेड, फिर पौने दस के बाद अगर फिर ब्रेक डाउन होते हैं, ब्रेकआउट होते हैं, तो फिर आप ट्रेड इनिशिएट करना, ठीक है।
ओके, अगर यहाँ पर बात करें रेजिस्टेंस की तो 19,300 काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, 400 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है एंड 500 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। फ्राइडे के रेस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो ये तीनों अच्छे खासे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और ऐसे ही रेजिस्टेंस जब बिल्ड होते हैं और ये ब्रेकआउट होते हैं तो फिर आपको अच्छी Rally दिखती है, बट ब्रेकआउट नहीं होते तो ये मार्केट को फंसाते भी उसी वे में, ठीक है। सपोर्ट की बात कर लेते हैं तो 19,200 पर सपोर्ट है, 19,100 पर सपोर्ट है एंड देन 19,000 पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो यहाँ तीन जगह आपका सपोर्ट है सिमिलर वे में, बट रेजिस्टेंस आपके काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, है ना। यहाँ से अनवाइंडिंग हुई है, यहाँ पर पुट राइटर आके बैठे हैं, तो चांसेस ये भी हैं कि हाँ यार side way to gap down open हो या साइड वे से थोड़ा नीचे जाए। बात यही है कि कहीं बेस बनाएगा, बेस बनाने के बाद आप ट्रेड इनिशिएट करेंगे तो आपका लॉस नहीं होगा, बेनिफिट ज़्यादा चांसेस रहेंगे, ठीक है, या लॉस काफ़ी कम होगा। बट अगर जल्दबाजी में करेंगे तो फिर दिक्कत है, ठीक है। तो अवॉइड करना दिन में, यानी बेस बनाने देना, चाहे ऊपर बनाए नीचे बनाए, और जहाँ बनाए फिर उसके बाद ब्रेकआउट पे प्ले करना, ठीक है। सो सपोर्ट कहाँ हम कॉल एंड पुट बाय कर सकते हैं, तो आप 300 पर यहाँ पर आप पुट बाय कर सकते हो विद विद बट हाँ फर्स्ट टाइम जब जाएगा, ठीक है। 300 पर हमने पुट बाय किया विद तीन सौ पचास एज ए एस एल लेके, ठीक है। एंड अगर हम कॉल की बाय की बात करें तो कॉल आपका एक तो उन्नीस हज़ार पे बनेगा, यहाँ तो कॉल बनेगा ही, ठीक है, काफ़ी अच्छी राइटिंग है, ठीक है। और यहाँ पर फिफ्टी पॉइंट का एस एल रहेगा। एंड अगर इसके पहले अगर हमें करना है तो आपको उन्नीस हज़ार एक सौ पर ट्राई कर सकते हो, ठीक है, उन्नीस हज़ार एक सौ पर ट्राई कर सकते हो विद फिफ्टी पॉइंट एस एल। यहाँ दो लेवल पे कॉल ट्राई कर सकते हो। पुट कहाँ ट्राई कर सकते हो, तीन सौ पे कर सकते हो और चार सौ चालीस पे, चार सौ चालीस पे आप कर सकते हो विद थर्टी पॉइंट एस एल, यानी चार सौ सत्तर थर्टी फाइव ले लेना ना, चार फोर सेवेंटी फाइव जाए तो निकल जाना। यहाँ पर आप फोर फोर्टी पे, नाइनटीन थाउजेंड फोर फोर्टी पे यहाँ पर ट्राई कर सकते हो विद थर्टी पॉइंट एस एल। तो आई होप चीज़ें क्लियर होंगी कहाँ कॉल एंड पुट ट्राई कर सकते हैं विद क्या एस एल रहेगा। बात कर लेते हैं Banknifty के Option Chain की, तो bank nifty forty four thousand two hundred के अराउंड क्लोज हुआ है। एंड यहाँ पर अगर ऑप्शन राइटर देंगे तो बारह लाख और यहाँ फोर्टीन लाख, ठीक है। तो काफ़ी कम राइटिंग है वैसे Banknifty में as compare to Nifty. Nifty में काफ़ी स्ट्रॉन्ग राइटिंग है, ठीक है। तो कोशिश यही रहेगी कि ये दो लेवल के बीच में अगर फंस रहा है, यानी दो सौ से छः तीन सौ के बीच, तो अवॉइड ही करना ट्रेड, वो प्रीमियम गलाएंगे इसे।
ओके, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर और रेजिस्टेंस कहाँ है, तो रेजिस्टेंस 44,500 पे है एंड देन 46,000 पे भी 26 लाख है। तो इसके अलावा इसके अलावा बस यही है ना। तो 46 लाख पे तो हो गई, इसका कोई लेना देना नहीं रहेगा। 44,500 मेन रेजिस्टेंस यहाँ पर है और 44,000 पे सपोर्ट है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अब क्या है कि यहाँ अनवाइंडिंग हुई है, यहाँ कॉल राइटर आके बैठे हैं, तो पॉसिबिलिटीज़ ये है कि थोड़ा गैप डाउन हो, बट हाँ ज़्यादा बड़े की उम्मीद मत करना है ना। छोटा मोटा गैप डाउन हो वो उतना प्रीमियम आपकी खाई जाएगा, छोटे मोटे मूवमेंट होंगे तो वो प्रीमियम खाए जाएंगे, तो अवॉइड करना अनटिल एंड अनलेस 44,000 ये ब्रेक नहीं करे तब तक। और अगर ये ब्रेक करे नीचे जाए तो 850 तक का आपका टारगेट रहेगा, ठीक है। यहाँ आपका एक कॉल बनेगा 43,800 में, ठीक है, एंड हंड्रेड पॉइंट का एसएल रहेगा इसका, एंड टारगेट आपका 44,100 रहेगा, ठीक है। इससे ऊपर की उम्मीद भी मत करना, फिर 130 आपका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हो जाएगा, है ना। नीचे अगर ऊपर ये तो कॉल के लेवल है। पुट के लेवल की बात करूँ तो पुट का लेवल कहाँ बनेगा, तो आपका 44,500 यहाँ के अराउंड बनेगा, यानी 550 पे मिलेगा तो बेस्ट है। आपके पास 650 तक का एसएल, यानी 44,650 का एसएल रहेगा, और ये टारगेट वापस 200 है ना, या 350 तक तो एटलीस्ट जाएगा, यानी 550 से 350 200 पॉइंट आप गेन की बात कर रहे हैं और 100 पॉइंट एसएल की बात कर रहे हैं। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट रहेगा और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग वो रहेगा। देखो आज जो मार्केट ने जर्नी करी, कल मार्केट उसका अलग जर्नी स्टार्ट करेगा। लाइक अगर मैं बात करूँ किसी दिन market candle red green red green इस टाइप से बनाए, यानी आपकी साइकोलॉजी सेट कर दी कि मार्केट ज़्यादा बड़े मूवमेंट नहीं देगा, ठीक है। और अगले एक दो दिन आपके माइंडसेट ये सेट कर देगा कि मार्केट तो कहीं लेवल तोड़ेगा ही नहीं, एंड जिस दिन मार्केट लेवल तोड़ेगा उस दिन चलाता जाएगा, बट हमारा माइंडसेट ये सेट हो जाएगा कि मार्केट तो रेड के बाद ग्रीन आएगा, ग्रीन के बाद रेड, यानी छोटे छोटे मूवमेंट ही देगा। तो उन चीज़ों को समझा करो। आज की साइकोलॉजी, आज मार्केट में जो साइकोलॉजी बिल्ड होगी कि हाँ यार मार्केट इस टाइप से बिहेव करेगा, वो अगले तीसरे दिन या चार चौथे दिन वो वर्क नहीं करेगा, है ना। तो उस मार्केट के हिसाब से अपनी साइकोलॉजी अपने लेवल पे वर्क करो, लेवल के हिसाब से ही आप, आप ट्रेड इनिशिएट करो, ठीक है। आई होप चीज़ें क्लियर होंगी। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करना। Thank you.